पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को चमतकारी मृत संजीवनी मुद्रा के बारे में बताया था आज मुद्रा विज्ञान की ही बात करते वे एक और चमतकारी मुद्रा की चर्चा करेंगे आज जिस मुद्रा की मैं बात करना हूँ उस मुद्रा का नाम है शुन्य मुद्रा यह मुद्रा का जो प्रभाव है बहुत शिग्र कानों पर होता है कान के रोगों पर इसका तुरंत असर दिखा गया है अगर आपके कान में दर्ध हो तो तुरंद ये मुद्रा लगा ले तीन से पांच मिनिट के अंदर अंदर आपका कान का जो दर्ध है वो कम होने लगेगा अगर कोई विशेश रोग है कान का तो औशदी के साथ इस मुद्रा का भी पिरोग करें तो आप देखेंगे कि बहुत शिग्र लाब हो रहा है अगर 45 मिनिट इस मुद्रा को नित्ते लगाएं तो कम सुनाई देना, कान का बहना, कान का दर्ध पूरी तरह से ठीक हो जाता है अगर धेरे के साथ इसी मुद्रा का नित्ते अभ्यास करें तो बिलकुल बहरा व्यक्ती भी ठीक हो सकता है पंज तत्व से बने हमारे शरीड में जब आकाश्ट सत्व बढ़ जाता है तो कानों से सुनाई कम देने लगता है इस शुन्ने मुद्रा से अकाश्ट सत्व का प्रभाव कम होता है और हमारे कान फिर से सुनने लगते है कान की बहुत सारी बिमारिया इस चमतकारी मुद्रा से सरल्दा से ठीक होने लगती है यहां सब आपको एक चीज का ध्यान रखना जरूरी है कि अगर आपके दाए कान में दर्द हो तो मुद्रा आप बाया हाथ से बनाए और अगर बाया कान में दर्द हो यानि लेफ्ट कान में अगर दर्द हो तो मुद्रा आप राइट हैंड से लगाएंगे दाइने हाथ से लगाएंगे इस मुद्रा को बनाना कैसे है आप वीडियो स्क्रीन पर इसकी फोटो देख सकते हैं इसमें जो मद्यमा उंगली है जो बीच वाली जो बड़ी वाली उंगली है मद्यमा उंगली उसको अंगुठे की गदी पर लगाएंगे और उपर से अंगुठे के द्वारा हलका सा दबाने पर शुने मुद्रा बन जाती है इस मुद्रा का मैंने भी प्रोग किया है कई बार प्रोग करा है और मैंने कई लोगों पर अजमाया है सब को चमतकारिक लाब हुआ है जब भी कान में दर्द होता है इस मुद्रा का प्रयोग करते हैं तीन से पांच मिनिट के अंदर दर्द गयाब हो जाता है बिना किसी दवाई के तो आप सब भी इस चमतकारी मुद्रा का प्रयोग करके लाब उठा सकते हैं तो आज के लिए इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोग इस जानकारी का लाब उठा सके और आप इसी तरह की चमतकारी बातों को जानना चाते हैं और अब ही तक चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें तो आज के लिए इतना ही